प्रीवियस चैप्टर देखना चाहते हो तो मेरा प्लेलिस्ट आके देख सकते हो। इस चैप्टर की शुरुआत में कुछ लोगों को देखा जाए वो दीवार के बाहर बैठे हैं तो मिस याको उन लोगों को देख के कहते क्या ये ईस्टर्न रीजन के रिफ्यूजेस है तो ये ऑलरेडी इन्फेक्टेड हो गए हैं शिप से बैठने से पहले। ये आदमी कहते हैं इन लोगों को देखकर मुझे लगता है कि वो जो चर्च है वो होली मेडिसिन इन लोगों को नहीं दिए हैं और ज़बरदस्ती इन लोगों को सिटी के बाहर भी कर दिए। आखिर वो लोग इस तरह से कैसे कर सकते हैं? जो लोग चल पा रहे हैं हम सब लोग को इकट्ठा करें, बाकी सब आपके ऊपर है मिस याको। तो ये अपना पावर यूज़ करने लगती है इन लोगों के ऊपर और गाना गाने लगती है। तो धीरे धीरे करके ये लोग अपने होश में आ जाते हैं। ये आदमी सोच रहे हैं ये सच में काफ़ी अमेजिंग है, अपने मुंह खोलते ही इन लोगों का आराम से कंट्रोल कर सकते हैं। ये लोग चिल्ला के कहते हैं कि लेडी आप जो भी कह रहे थे क्या वो सच है, क्या हम लोग बच गए? अगर आप जो भी कहोगे हम वो करने के लिए तैयार है। अगर आप हमारे जो डिजीज़ है वो अगर वो क्योर कर देगा तो हम वेस्टर्न रीजन जाने के लिए भी तैयार है। ये आदमी कहता है बिल्कुल, एक काम करो तुम्हारे फैमिली को लेके आओ और मुझे फॉलो करो। सीन सीट होता है यहाँ का सीन दिखाया जाता है। सुनो सुनो सब लोग सुनो, इस हाउस के अंदर पानी है और इस पानी से तुम क्योर हो सकते हो और पीते ही तुम्हारा जो भी डिजीज है पूरी तरह से क्योर हो जाएगा, तुम पूरी तरह से रिकवर कर पाओगे। चर्च सब कुछ झूठ ही फैला रहा है कि पैंडेमिक के बारे में कि विच के कारण ये पैंडेमिक फैल रहा है और जो उनका होली मेडिसिन वही यहाँ पे क्योर कर सकता है। वो तो सिर्फ पैसा कमाना चाहते हैं और दूसरों को यहाँ पे घुटनों में लेना चाहते हैं और दूसरों को ज़िंदगी बचाने के नाम में उन्हें यहाँ पे लूटना चाहते हैं। पर हमारा हाइनेस सबसे अलग है, वो पोषण भी दे रहे हैं और उसके साथ साथ वो कोई भी चार्ज नहीं कर रहे, यहाँ तक कि तुम्हें एक कॉपर रॉयल भी देना की ज़रूरत भी नहीं है। कुछ लोग कहते हैं आखिर ये सब हो कैसे सकता है, ये कैसे मुमकिन है, हम यहाँ पे एक कॉपर भी नहीं देंगे और उसके साथ साथ हमारा क्योर भी हो जाएगा इस पोषण से। और एक लड़की पी लेती है और कहती है ये मेडिसिन ये मेडिसिन सच में काम आ रहा है, मैं पूरी तरह से ठीक हो गई हूँ, मैं क्योर हो गई हूँ। मैं भी मैं भी मेरा भी जो भी चोट था और जो भी ब्लीडिंग हो रहा था वो अब नहीं हो रहा है। भगवान के नाम में मैं जो भी देख रहा हूँ मुझे लगता है वो लोग सब कुछ झूठ ही कह रहे थे। वो लोग सही है, इस मेडिसिन का कोई भी ताल्लुकात नहीं है चर्च के साथ। ये तो काफ़ी अच्छा हुआ, हम लोग सब बच जाएंगे यहाँ पे। लॉन्ग लाइफ योर हाइनेस, सब यहाँ पे चिल्लाने लगते हैं। अभी तो रॉयल हाइनेस डेवलप कर रहे हैं वेस्टर्न रीजन को और उनको काफ़ी सारे लोगों की भी ज़रूरत है ताकि वो घर और रोड बना पाए। आपकी भी ज़रूरत नहीं कि पोषण के लिए आप कुछ भी दें और आपको फोर्स नहीं किया जाएगा कि आप वेस्टर्न रीजन में आए, पर यहाँ पे हाइनेस प्रॉमिस करेंगे अगर जो भी वेस्टर्न रीजन में आएंगे उनके साथ काम में साथ देगा तो उन्हें घर और उनका सैलरी और उन्हें खाना भी मिलेगा। कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम कहाँ से हो, तुम किस तरह के हो और किस तरह से दिखते हो, और तुम्हारे लिए सबसे जो भी अच्छा काम होगा वो तुम्हारे लिए सूटेबल वो तुम्हें मिल जाएगा। उसके साथ तुम्हारे लिए नया घर भी मिल जाएगा। और ये भी चलेगा, अगर कोई लोग हमारे साथ नहीं आना चाहते तो भी चलेगा। सिर्फ तीन दिन के लिए हम जो भी यहाँ पे काम कर रहे हैं तुम हमारे साथ दो, उसके बदले हम तुम्हें अच्छा खाना भी देंगे। कोई चिल्ला के कहते सर मैं जाना चाहता हूँ और मैं एक ब्लैक स्मिथ हूँ और मैं भी मैं भी बॉर्डर टाउन में जाना चाहता हूँ। सब लोग ऐसे चिल्लाते जाते हैं।
सब काम काफ़ी स्मूथली तो यहाँ पे जा रहे हैं। और रही बात मिस मार्गेटी, उनको शुक्रिया अदा करना चाहिए, उनकी वजह से यहाँ पे काफ़ी सारे कैरेज मिल गए हमें। तो आदमी पूछा आखिर ये बैरल्स क्या है? तो थियो कहता है कि इस बैरल्स के अंदर प्यूरीफाई वाटर है, वो भी मिस लिली का। और तुम्हें तो पता है कि सिटी के अंदर आसानी नहीं है कि तुम आराम से आ पाओ और कुछ लेके भी आ जाओ, पर किंग सिटी में एंटर होने के लिए मैंने इसका जुगाड़ लगाया है। और तुम्हें तो पता ही होगा किंग सिटी में मेरे कुछ दोस्त है पेट्रोल टीम का, उनके वजह से मैं और भी आसानी से ये सब लेके आ गया। तो कुछ सोल्जर इनकी तरफ भागते हुए आते तो ये पूछे आखिर क्या हुआ क्या हुआ?
लेडी लाइटिंग ने कहा कोई कूद गया है शिप के अंदर, शायद वो रैट है और वो मिक्स हो चुका है जितने भी रिफ्यूजी है उनके साथ। हंटर कहता है रिफ्यूजी ने कहा कि तुम कोई ईस्टर्न रीजन से नहीं और तुम काफ़ी अच्छे खासे भी दिख रहे हो, जैसे कि कोई प्लेग भी नहीं हुआ है तुम्हें। आखिर तुम मिक्स होकर करना क्या चाहते थे और किसका ऑर्डर में ये सब कर रहे हो और तुम्हारा कोई आखिरी शब्द? तो ये चिल्ला के कहता है मैं कोई दुश्मन नहीं हूँ और मेरा नाम हॉक है और थियो मुझे जानता है। थियो कहता है ये रिसेंटली ज्वाइन हुआ था रैट में और मैंने ये भी सुना है कि वो न्यूज़ फैलाने में काम कर रहा था, पर मैं सोचा नहीं था कि वो इस तरह से छुप छुप के रिफ्यूजी के साथ इस तरह से मिलने की कोशिश करेगा। और वो चिल्ला के ये भी कहता है कि तुम यहाँ पे तिमोथी के साथ काम नहीं कर रहे हो, तुम रोलांड के साथ काम कर रहे हो। थियो कहता है लगता है इसे कुछ ज़्यादा ही पता है, एक काम करो इसे ख़त्म ही कर दो। तो ये चिल्ला के कहता है मैं सारे बातें एक मशीनरी से सुना था, हम कोऑपरेट कर सकते हैं, मैं भी यहाँ पे हाइनेस को सर्व करना चाहता हूँ। हंटर कहता है ये कितनी बुरी बात है, पर हाइनेस को किसी रैट की ज़रूरत नहीं है। वो चिल्ला कहते हैं मैं कोई रैट नहीं, मैं एक फ्रेशमैन हूँ और मैं किंग सिटी से आया और उसके साथ साथ मैं तिमोथी का भी दुश्मन हूँ। क्या तू तिमोथी का दुश्मन है? और ये होली मेडिसिन है, इसके लिए मैं काफ़ी पैसा खर्चा किया था ब्लैक मार्केट से इसे खरीदने के लिए। चाहो तो तुम इसे रख सकते हो स्टडी करने के लिए, और मैं मदद करना चाहता हूँ रोनाल्ड की ताकि वो तिमोथी को पूरी तरह से ख़त्म कर पाए और उसके लिए मैं कुछ भी करूँगा। ये पूछता थी वो आखिर तू क्या सोच रहा है?
पास्ट की बातें होती तो अगर वो झूठ बोल रहा है कि सच बोल रहा है तो पता नहीं चलता, पर हमारे पास मेथड है, हम जान सकते हैं आखिर ये क्या कह रहा है। नाइटिंगेल आ जाती है और कहती अभी मैं हूँ ना।
और वो अपना स्टोरी बताने लगता है कि वो कोई जुआरी नहीं है और उसका पत्नी भी कहीं पे भी भाग के नहीं गई थी और ये स्टोरी सब कुछ किसने बना है और ये सब के सब झूठी है। वो किसी तरह का परफॉर्मेंस करता था किंग सिटी में। उसका जो काम था वो इतना बड़ा भी नहीं था, इतना फेमस भी नहीं था और उसी तरह से वो अपने पत्नी के साथ मिला था। कुछ समय के बाद हम दोनों ने शादी कर ली और जो भी पैसा हमने सेव किया था उसे एक घर खरीद लिया किंग सिटी में। पर सब कुछ बिखर गया जब तिमोथी ने विच को हंट करने का ऐलान किया। उसके लीडरशिप के अंडर सबके सब यहाँ पे पागल ही थे, अगर किसी को ऊपर भी शक भी आता तो उसे भी पकड़ लेते थे। और लोगों ने तो मेरे पत्नी को भी नहीं छोड़ा। मैं सोचा था अगर मैं ज़्यादा कुछ पे करूँगा तो शायद मैं उसे छुड़ा सकता हूँ, नहीं तो एटलीस्ट उसे मैं देख तो पाऊँगा।
जिस इंसान ने मेरे से घूस लिया था, उसने कहा कि वो बाहर ही रहे और वो बाद में उसे रिलीज़ कर देगा कुछ देर के बाद। पर जब उन लोगों ने मुझे बुलाया, मैं जाके देखा तो उसके बॉडी में चारों तरफ़ दाग ही दाग थे और उसके ऊपर काफ़ी सारे जख्मों के भी निशान थे। मैं एक्सप्लेन मांगा, आखिर तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? तो डायरेक्टर ने कुछ भी नहीं सुना, बल्कि उन लोगों ने तो मुझे मारना शुरू कर लिए। उसके बदले मुझे कुछ गोल्ड रॉयल दे दिया और कहा कि ये रहा उसका कीमत, ये ले ले, उठा ले यहाँ से। और ये सब काम witch हंट का ये तिमोथी का आइडिया था। अगर ऑफिसर ये पनिशमेंट दिए भी तो मुझसे ये सब कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। ये सब का कारण तिमोथी ही है। और मैंने ठान लिया कि जो नया किंग है उनसे ज़रूर मैं रिवेंज लूँगा। और मेरे दिमाग में भी आइडिया है और मेरे जो भी मेंबर्स थे उन लोगों ने भी कहा कि वो मेरा सपोर्ट करेंगे। पर हमारा पास फाइट करने का कैपेसिटी नहीं था। हम सिर्फ़ एक ग्रुप से छोड़कर दूसरे ग्रुप में ज्वाइन कर रहे थे और जो भी इंफॉर्मेशन तिमोथी के बारे में वो सब निकाल रहे थे और उसके दुश्मन के बारे में भी जानकारी निकाल रहे थे। इस वजह से मैं नज़र रख रहा था जो भी थियो कर रहे थे उनके मूवमेंट के ऊपर। पर आखिर में मुझे ये पता चला कि तुम फोर्थ प्रिंस के लिए काम करते हो। नया किंग पूरी तरह से ख़त्म हो जाए और मैं चाहता हूँ कि रोलांड के लिए मैं भी काम करूँ। मैं सारे इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया और उसे भेजा और अभी तक मेरे लिए लेट नहीं हुआ है। मैं सब कुछ देने के लिए भी तैयार हूँ। थियो पूछता है, मिस नाइट एंगल आखिर वो कैसा दिख रहा है? नाइट एंगल का हाँ तुम उसके ऊपर भरोसा कर सकते हो, वो जो भी कहा वो सच कहा। रही बात उसकी, और तुम पर है, वो तुम यूज़ कर पाओगे क्या उसका अच्छे से या ना कर पाओगे। थियो कहता ओ ऐसी बात है। और कहता है कि लगता है तुम एक witch हो और तुम देख सकते हो कोई अगर झूठ कह रहा है या सच कह रहा है। और हाइनेस भी काफ़ी डिफरेंट है दूसरे से, क्योंकि वो लोगों की मदद कर रहे हैं, उसके साथ साथ वो सबको एक जैसा ही ट्रीट करते हैं। अगर तिमोथी भी, भी उनके जैसा होता तो शायद शायद मेरा पत्नी अभी तक ना मरती। थियो कहता है बस बहुत हो गया, चलो मुझे फॉलो करो सिटी के अंदर। अगर तुम हाइनेस का एजेंट बनना चाहते हो तो तुम्हें काफ़ी कुछ सीखना पड़ेगा। सीन शॉट होता है इन लोगों की तरफ़ दिखाया जाता है, ये लोग कहते हैं हे भगवान सारथी हो, आप जो मेडिसिन लाई ये तो सच में काफ़ी लाजवाब है। और ये दो अनलकी बंदे ये भी इन्फेक्टेड हुए थे और इनका लक इतना भी बुरा नहीं है। सारथी हो आपका पोषण नहीं होता, शायद ये दोनों बेसमेंट के अंदर प्लेग के वजह से पड़े रहते। ये छोटी सी लड़की कहती सच में ये मेडिसिन तो काफ़ी अच्छा है, ये तो क्योर कर सकती है प्लेग को। आपके हाथ में आखिर ये कैसा आ गया कि आपका चर्च के साथ कोई कॉन्टैक्ट है? थियो कहता है नहीं नहीं, ये चर्च क्योर नहीं कर सकता ये पेशेंट को, ये जो प्लेग का जो भी है ये उन लोग तो ब्लेम कर रहे हैं विचेस के ऊपर और उन लोगों का ये पुराना ही ट्रिक है। और ये मेडिसिन मेरा एम्प्लॉयर ने दिया है और वो चर्च के खिलाफ भी है। और तुम मेरा शुक्रिया अदा मत करो, अगर किसी का शुक्रिया अदा करना चाहते हो तो मेरा एम्प्लॉयर का करो। अगर ये मिशन अच्छे से हो जाए तो शायद तुम्हारा चांस ये भी है, तुम्हारा जो रैट का आइडेंटिटी है शायद तुम्हें वो भी मिल जाए। तो ये आदमी कहते हैं क्या तुम्हारा एम्प्लॉयर सच में चाहता है कि हम इस तरह के मेडिसिन बेचें?
थियो कहता हाँ तुमने सही सुना, क्योंकि चर्च इस तरह का मेथड यूज़ कर रहा है इस सिटी के अंदर जो लोगों का गुस्सा है उनका गुस्सा का काफ़ी अच्छे से फ़ायदा उठा रहा है।
और इस तरह से जितने भी लोग हैं इस किंग सिटी के अंदर इस पोशन के कारण सारे के सारे ज़िंदा रहेगा और इसका कॉस्ट भी इतना नहीं है। इसके वजह से जो भी कॉमनर लोग हैं वो आराम से इसे खरीद भी सकते हैं।
ज़्यादा से ज़्यादा तुम दस सिल्वर लोगे एक बैग का।
ये कहते क्या सिर्फ दस सिल्वर रॉयल्स?
हाँ, और मेरे एम्प्लॉयर को छः मिलना चाहिए। जितने ये पोशन है ये काफ़ी है छः हज़ार लोगों के काम में आने के लिए। उन्हें आराम से इससे तो इलाज हो ही जाएगा और उससे तुम्हारा काफ़ी फ़ायदा भी हो जाएगा। लगभग सौ से भी ज़्यादा रॉयल गोल्ड लोग तुम्हें मिल जाएगा। ये सोच रहे अगर रैट्स ये सब बेचेंगे तो शायद वो लोग कुछ जान नहीं पाएंगे। मुझे भी ये नामुमकिन लग रहा है क्योंकि इतने लो कॉस्ट में बेचने पर भी मुझे लगता है आधा से ज़्यादा कॉमनर के पास जा भी नहीं पाएगा। थियो कहता हाँ मुझे पता है तुम सोच रहे होगे कुछ छुपा लोगे और बाद में इसे हाई प्राइस में बेचोगे।
मैं ये चीज़ अनदेखा कर दूंगा, पर ये चीज़ मैं कदा भी भूलूंगा नहीं। और मेरा एम्प्लॉयर इतना काइंड भी नहीं है मेरे जैसा। तुम्हें ये काम सही से करना है। अगर तुम सही से नहीं कर पाओगे तो ये काम मत ही करो, क्योंकि अगर तुम जिंदा ही नहीं रहोगे तो तुम्हारा पैसा का आखिर होगा क्या। कोई इसे फिर से ना रीसेल करे, इसीलिए एक ही इंसान को एक ही देना और उसे कहना कि वो वहीं पे ही पी ले। और ये तुम्हारे ऊपर है, तुम कहाँ पे बेचना चाहते हो और किसे बेचना चाहते हो। मैं सिर्फ तुम्हारे ऊपर नज़र ही रखूँगा। आखिर ये डील कैसा है, क्या तुम इसे एक्सेप्ट करोगे? तो वो खुशी से कहता है डील।
तो कहता है काफ़ी अच्छी बात है, दो दिन के अंदर सारे पोशन आ जाएंगे टेवरेंट एंट्रेंस के पास।
सही से काम करना, और मेरा एम्प्लॉयर नहीं चाहता कि ये काम किसी भी हालत में फेल हो जाए।
और ये चैप्टर यहीं पे खत्म।